उत्तर परदेश से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है पिछले साल उत्तर परदेश के सीम योगया दितनात ने गरीब परिवारों की बेटियों के लिए जिस मुख्यमंत्री सामोय की विवा युजना का एलान किया था अधिनस्तों ने उसे ही ब्रस्ट अचार का शिकार बना दिया युजना के तह दुलनों को जो गहने दिये जा रहे हैं वे नकली निकल रहे हैं हमीरपूर जिले में एक ऐसे ही मामले सामने आए हैं जिसमें पिछले दिनों वे शादी समारों में दुलहनों को दिये गए चांदी के गहने नकली होने की पुष्टी की गई इस मामले में हमीरपूर की हिमान्षी और राहुल की शादी कराई गई थी मंडब में परशासन की उर से दुलनों को भार दिया गया इस जोड़े को नगर पंचायत समेरपुर ने च्यानित किया था इस दंपती ने नकली पायल दिये जाने की शिकायत की उसने जिलादिकारी को भी इस मामले की शिकायत कर आरोप लगाए कि उसे जो चांदी की पायल दी गई है वे नकली है एक नहीं दो दो सुनारों ने उसकी पुष्टी की है की पायल गिलट की है तो महीं जिले के सुमेरपुर की नविन गल्ला मंडी परीसर पर ग्यारा दिन पहले मुख्यमंत्री सामोहिक विवा योजना के तहर त्रेसर जोडों की शादी कराई गई थी जिसमें यह गैने इनने वित्रित किये गई थे अब इस मामले में SDM सदर ने जांच शुरू कर दी है SPN 9 News Room की रिपोर्ट